सब्सक्राइब नाव फॉर आल दे लीटेस्ट एंड ट्रेंडिंग अप्डेट्स और कृतिका मलिक के साथ देखा गया था शो में आने के बाद अर्मान को शोशल मीडिया पर जम कर ट्रॉल भी किया गया ऐसे में अब एक बर फिर से अर्मान काफी खबरों में है अर्मान को लेकर हाली में खबर सामने आई है कि उन्होंने चौथी शादी कर ली है खबर है कि अर्मान ने अपने बच्चों की केर टेकर लक्षे से शादी की है ऐसे में अब अर्मान के पतनी कृतिका ने अर्मान और लक्षे की शादी का सच बताया है कृते कादा एक वीडियो सामने आया है जिसमें वो अर्माल मनेक और लक्षे की शादी कुडेकर फैन की पूछे सवाल का जवाब देती नजर आ रही है वो एक हैती है कि वो बहुत बार कहे चुकी है कि मैं और मेरी फैमिली ऐसा कुछ नहीं है अर्मान जी की सिर्फ वाइफ है मैं और पायल कभी भी आप इनको किसी लड़की के साथ देखते हैं तो आप तीसरी पतनी चौथी पतनी कहना शुरू कर देते हो ऐसा कभी भी नहीं हो सकता अर्मान जी एक एक्टिंग लाइन में है और इस लाइन में बहुत सारे लोगों के साथ वीडियो बनानी पड़ती है लक्षे पिछले तीन साल से हमारे गर पर रह रही है और अर्मार जी के साथ वीडियो भी बनाती है वो बच्चों के अकाउंट पर वीडियो बना रही है वो हमारे अकाउंट मैनेज करती है वो हमारे लिए एक फामिली मेंबर की तरह ही है वो हमारे बच्चों को समालती भी है लक्षे और अर्मान जी का ऐसा कुछ नहीं है हम पहले भी कई बार बता चुके हैं इस बारे में बात कर चुके हैं आज फिर से बता रही हूँ ये कृतिका ने अंत में कहा दरजल करवा चौध पर लक्षे की एक वीडियो सामने आई थी जिसके बाद ये सब हुआ इस वीडियो में लक्षे अर्मान के लिए करवा चौध की पूजा करती नजर आ रही है वहीं इस व्लॉग में अर्मान उन्हें गिफ्ट देते भी दिखाई दे रही है लेकिन सब की नजर लक्षे के हाथ में लगी महंदी पर जाते की जिस पर अर्मान का नाम यानि की संदीप लिखा था बस फिर क्या था शोशल मीडिया पर अर्मान की चौधी शादी की खबरे काफी ज़दा तेज हो गई आपको यह बता दें कि लक्षे चौधरी अर्मान के बच्चों की केर टेकर हैं दोनों को अक्सर एक साथ रील बनाते हुए देखा जाता है इस दो आपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बैल आइकन को भी ज़रू दबा दें subscribe now for all the latest and trending updates